Welcome to our channel GYAN LO। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है chain and branch structure of hydrocarbon. देखिए, hydrocarbons की बात हो रही है तो सबसे पहले इसका चेन स्ट्रक्चर देखते हैं। चेन का मतलब होता है एक चेन में कनेक्टेड होना, यानी कि जब बहुत सारे कार्बन एक चेन में कनेक्टेड होते हैं, बस सीधी सीधी चेन में, ये जो होते हैं, ये पूरी चेन होगी, ये होता है चेन स्ट्रक्चर। अब इसमें देखिए कि जो एल्केन्स होते हैं, एल्केन्स में तीन या तीन से कम कार्बन जो होते हैं वो ब्रांच में कनेक्ट नहीं हो सकते, वो सिर्फ चेन में ही कनेक्ट हो सकते हैं। यानी ये जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है ये तो ब्रांच में कनेक्ट हो सकता है। ब्रांच मतलब कि पूरी चेन में अलग-अलग से ब्रांचेज निकल जाना, तो वो ब्रांच में कनेक्ट हो सकता है। लेकिन तीन या तीन से कम कार्बन, यानी कि एक कार्बन, इसकी कोई ब्रांच नहीं बन सकती। दो कार्बन, इनकी भी कोई ब्रांच नहीं बन सकती। या तीन कार्बन, इसकी भी कोई ब्रांच नहीं बन सकती। ठीक है, ब्रांच कैसे बनेगी? ब्रांच मतलब जैसे कि पेड़ की टहनियाँ होती हैं तो तीन की तो कोई ब्रांच नहीं बन सकती। जैसे कि सी एच फोर, ये क्या है? ये होता है methane. C H three, C H three, ये क्या होता है? Ethane. C H three, C H two, C H three, ये क्या होता है? प्रोपेन। तो ये तीनों जो होते हैं ना, ये चेन स्ट्रक्चर ही होते हैं। ठीक है, यानी कि जो पहले तीन मेंबर्स होते हैं कार्बन के, मिथ, इथ, प्रॉप, उन उनमें क्या ब्रांच नहीं बन सकती, वो चेन में ही रहेंगे। इनकी जो पॉसिबल अरेंजमेंट है ना, वो ये ही है। लेकिन जो फोर्थ मेंबर होता है उसकी जो है ब्रांच बन सकती है। जैसे कि नेक्स्ट जो है हमारा वो ब्रांच चेन है। इसमें क्या होगा ब्रांच चेन में, जैसे कि हम फोर मेंबर लें, फोर मेंबर ये है मिथ, इथ, प्रॉप, फोर्थ होता है ब्यूट। अगर हम एल्केन का ब्यूट एन लें, ब्यूटेन, ब्यूटेन में चार कार्बन होते हैं, सी फोर एच टेन, तो इनकी जो है ब्रांच स्ट्रक्चर बन सकती है। यहाँ पर सी फोर एच टेन, ये क्या है? ब्यूटेन, यानी कि चार कार्बन, एक, दो, तीन और चार, चार कार्बन चेन में कनेक्ट हो सकते हैं। लेकिन ये चार कार्बन ऐसे भी तो कनेक्ट हो सकते हैं, ये देखिए, ये हो गई Branch, Branch बन गई, ठीक है ना। तो इसमें क्या है कि ये जो स्ट्रक्चर होता है, अगर हम सिर्फ कार्बन कार्बन का स्ट्रक्चर बनाते हैं तो ये इसका स्केलेटन होता है। ये जो स्ट्रक्चर हमने बनाया है ये है इसका स्केलेटन स्ट्रक्चर। अब इसकी ना फोर वैलेंसी को कंप्लीट, कार्बन की फोर फोर वैलेंसी होती है ना, अब इसकी फोर वैलेंसी को कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पे यानी कि कार्बन के जो आसपास हैं यहाँ पे सब पे हाइड्रोजन लगाते हैं। यहाँ पे सारे सी फोर एच टेन है, तो ये जो इसका होगा ये कंप्लीट स्ट्रक्चर होगा सी फोर एच टेन का। और ये जो है ये कंटिन्यूसली चेन है, ये क्या है, एक चेन स्ट्रक्चर है, ये एक चेन स्ट्रक्चर है। अब हम दूसरा देखते हैं ये वाला, ठीक है। इसमें क्या है, ये एक Branch स्ट्रक्चर है। Branch स्ट्रक्चर कैसे का, ये कार्बन, ये देखिए ये स्ट्रक्चर है। अब इसकी वैलेंसी को सेटिस्फाई करते हैं, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे भी हाइड्रोजन, यहाँ भी हाइड्रोजन, ये भी एच, एच, और यहाँ पे तीन हाइड्रोजन और यहाँ पे भी तीन हाइड्रोजन। ये क्या है, Branch स्ट्रक्चर है, सी फोर एच टेन। इस तरह से इसे रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये जो दोनों स्ट्रक्चर है ना, दोनों सेम है, दोनों ही सी फोर एच टेन है, यानी दो या दो से ज़्यादा जो कंपाउंड्स है सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला है, दोनों का सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला है, लेकिन इनका स्ट्रक्चर अलग-अलग है, डिफरेंट स्ट्रक्चर अरेंजमेंट है। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। और इसका जो फिनोमिना होता है, इसके फिनोमिना को हम बोलते हैं आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म। अब मैं इसमें आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ सी फाइव एच ट्वेल्व का। सी फाइव एच ट्वेल्व यानी कार्बन फाइव हैं, जो सारे कार्बन एटम्स हैं उन्हें हम किस तरह से बना सकते हैं। देखिए सी फाइव यानी कि पाँच कार्बन है, तो एक तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ कि one two three four five ऐसे लिख सकती हूँ। ये क्या है, ये एक स्ट्रेट चेन है, स्ट्रेट Chain. दूसरी कंडीशन ये है कि मैं चार कार्बन को तो स्ट्रेट में लिख दूँ, वन टू थ्री एंड फोर, और फिफ्थ कार्बन को मैं क्या कर दूँ, उसकी साइड Chain बना दूँ। क्या कर दूँ, उसकी साइड Chain बना दूँ। यहाँ भी बना सकती हूँ, यहाँ पे भी बना सकती हूँ, वो मेरी इच्छा है। जहाँ भी जो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग बनती है, मैं आपके फॉर्मूला जो फर्दर आपको आगे कराएंगे हम, लेकिन फ़िलहाल आप ये देखिए कि इस तरह से ये क्या हो गई कि एक तो स्ट्रेट Chain है, उसमें एक कार्बन जो है साइड में लगा दिया, तो वो कहोगे कि ये हमारी साइड Chain है। अब तीसरी कंडीशन ये है कि तीन कार्बन को तो आप स्ट्रेट में लगा दीजिए, यानी कि वन टू थ्री, और दो कार्बन को एक को ऊपर लगा दीजिए और एक को नीचे लगा दीजिए। इसमें भी फाइव कार्बन है, इसमें भी फाइव कार्बन है, इसमें भी फाइव कार्बन है, तीनों में फाइव फाइव कार्बन्स हैं। ठीक है, अब ये क्या है, ये भी हमारी साइड Chain हो गई। अब इनको कंप्लीट करें, इन, यानी कि हमारे जो ये तीन स्ट्रक्चर है ना, फर्स्ट स्ट्रक्चर, सेकंड स्ट्रक्चर और थर्ड स्ट्रक्चर, इनको कंप्लीट करो। कंप्लीट यानी कि उसकी वैलेंसी को सेटिस्फाई करो पहले तो। तो सबसे पहला स्ट्रक्चर है हमारे पास, पांच कार्बन लिए थे, वन टू थ्री ये थे, इनकी इनको सेटिस्फाई करके कैसे करोगे, हाइड्रोकार्बन का बॉन्ड होता है ना, तो इसकी जो साइड साइड में हाइड्रोजन इसको घेरेगा, घेर लेगा, ठीक है, नॉर्मल सा, तो ये इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर होगा। जो साइड वाले कार्बन होते हैं ना, साइड वाले कार्बन, इनके पास तीन हाइड्रोजन होते हैं, ठीक है, बीच वालों के पास दो दो हाइड्रोजन है। तो ये क्या है इसको, यानी कि ये जो हमारे पास स्ट्रक्चर आया है, ये अब स्ट्रक्चर क्या है, एक कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन है, यानी कि सी एच थ्री, ये इसके पास दूसरे वाले के पास C H two, same third वाले के पास C H C H two, third वाले के पास भी सी एच टू, फोर्थ वाले के पास भी सी एच टू, फिफ्थ वाले के पास C H three, C H three. अब इसका कॉमन नेम लिखो। इसका जो कॉमन नेम है वो है N pentane. N pentane common name में ना हम एन लगाते हैं पहले ना, एन लगा देते हैं, एन पेंटेन, क्योंकि meth eth prop but pent, pent और सारे सिंगल बॉन्ड में है तो एन पेंटेन। अब इसका I U P A C name लिखो। इसका I U P A C name simple होगा पेंटेन, पेंटेन, एन नहीं लगे, कॉमन नेम में एन लगता है, I U P A C name में एन नहीं लगता। तो ये हमारा फर्स्ट हो गया। अब मैं सेकंड ड्रॉ करती हूँ। सेकंड हमारे पास है this one. तो सेकंड ये बनाया था हमने वन टू थ्री फोर, और एक कार्बन जो है वो ऊपर जुड़ा हुआ था। इसकी कंडीशन को अब सेटिस्फाई करो, ये इस तरह से, और ये जो कार्बन है इसके साथ ये, यानी यहाँ पे सारे हाइड्रोजन आएंगे, ये वाला कंडीशन होगा।
तो इसकी जो है वैलें जो वैलेंसी है वो सेटिस्फाई हुई है इससे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, इसको हम कैसे लिखेंगे, इसका जो स्ट्रक्चर है C H three, C H three, ये क्या है सी एच, सी एच और इसके साथ जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ऊपर जुड़ा हुआ है C H three, C H two, C H three, C H two, C H three, यही है। अब इसका कॉमन नेम लिखो, इसका जो कॉमन नेम होगा वो वो भी होगा एन पेंटेन। ये क्या है, एन पेंटेन। अब इसका I U P A C name लिखो, इसका I U P A C name क्या होगा, I U P A C name जो इसका होगा, अब देखिए इनको नंबर दीजिए, वन टू, नंबर सिर्फ चेन को देते हैं, ब्रांच को नहीं देते, थ्री फोर। अब टू नंबर पे क्या जुड़ा, सबसे लंबी चेन हम देखते हैं, तो यहाँ पे ये हमारा एक तरह का रूल होता है, हमने सबसे लंबी चेन देखनी होती है, तो ये वाली चेन हमने देखी है, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ये क्या जुड़ा हुआ है सी एच थ्री और एक बॉन्ड, ये जो होता है ना ये मिथाइल ग्रुप होता है। तो हम इसे कैसे लिखेंगे, सबसे पहले जो ब्रांच में होता है वो टू मिथाइल, अब टू मिथाइल हो गया, अब किधर meth eth prop but, two methyl but ane, two methyl butane, ये इसका I U P A C name है। अब हम थर्ड वन देखते हैं, थर्ड की तरफ चलते हैं हम। अब थर्ड में हमारे पास कार्बन, इसके साथ चार कार्बन जुड़े हुए हैं। अब देखिए हर एक कार्बन के पास तीन तीन हाइड्रोजन है जो साइड में है, इसके पास भी हाइड्रोजन है, इसके पास भी हैं और इसके पास भी हैं। इसको हमने वैलेंसी इसकी सेटिस्फाई कर दी। अब इसका जो स्ट्रक्चर होगा वो क्या होगा, सी एच थ्री, बीच में एक कार्बन है, इसके साइड में भी सी एच थ्री, नीचे भी सी एच थ्री और ऊपर भी सी एच थ्री, यही स्ट्रक्चर है। इसका कॉमन नेम क्या है, कॉमन नेम इसका जो जो फॉर्मेशन इस तरह से जुड़ी हुई होती है ना, एक सेंटर में उसके साइड साइड में और कार्बन जुड़े हुए होते हैं, ये जो स्ट्रक्चर होता है उसके आगे नियो लगता है, तो ये है नियो, और कितने एन ई ओ नियो, और कितने कार्बन है पेंट, पेंटेन है, नियो पेंटेन, इसको बोलेंगे नियो पेंटेन। इसका I U P A C name same वही वन टू थ्री, टू नंबर पे मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, एक ऊपर जुड़ा हुआ है, एक नीचे जुड़ा हुआ है, तो टू, दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं ना, तो दो टू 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 टाइम लगेगा, क्योंकि एक इसके लिए टू लगेगा, एक इसके लिए टू, क्योंकि दोनों टू नंबर पे जुड़े हुए हैं, इसी वजह से टू टू लगेगा। और टू टू यानी कि दो दो नंबर पे क्या जुड़ा हुआ है, डाई मिथाइल, डाई मिथाइल, यानी कि एक यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है, एक यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है, दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं दो नंबर पे। तो टू टू डाई मिथाइल, अब क्या मिथ इथ प्रॉप, प्रॉप एन, कितने बचे थे कार्बन, दो मिथाइल निकाल के मिथ इथ प्रॉप, तीन कार्बन बचे थे, prop ane, prop ane single bond में है। तो ये जो है इस तरह से हम इसके स्ट्रक्चर बनाते हैं। देखिए इसके जो रूल, इसके ना कुछ रूल्स होते हैं, वो हम आगे आपके आने वाले टॉपिक्स में हम करेंगे, लेकिन फ़िलहाल आपके पास इतना ही है, इतने में इतना ही आपको समझना है। तो ये जो होते हैं ये हमारे होते हैं कॉमन नेम और I U P A C name, इस तरह से हम इन्हें रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये है हमारा जो chain branch structure of hydrocarbons. Next time हम करेंगे close chain cyclic hydrocarbon structures. तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं।